वापस की। और उसके बाद हमने कानून बना दिया कि सरकार की मर्जी के बिना कोई स्कूल फीस नहीं बढ़ाएगा। दो चार को छोड़ के सात साल से किसी की फीस नहीं बढ़ी अभी तक दिल्ली के सर प्राइवेट स्कूलों में। तो पहली चीज़ तो ये, प्राइवेट स्कूलों को डिसिप्लिन करेंगे, ठीक करेंगे, किसी को नाजायज फीस नहीं बढ़ा देंगे, बढ़ाने देंगे, सबका ऑडिट कराएंगे। दूसरी चीज़ मैं आपको एश्योर करता हूं, पाँच साल में Gujarat के सरकारी स्कूल इतने अच्छे कर देंगे, यहाँ बैठे हुए सत्तर से अस्सी परसेंट लोग अपने बच्चों के नाम प्राइवेट से कटा के सरकारी स्कूलों में भर्ती कराएंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है हेल्थ। हेल्थ और एजुकेशन, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। आज इतना महंगा हो गया इलाज कराना, इतना महंगा हो गया इलाज कराना कि आपको छोटी सी बीमारी हो जाए, डॉक्टर के पास चले जाओ, तीन चार हज़ार रुपए से कम का तो बिल आता ही नहीं है। और भगवान ना करे अगर बड़ी बीमारी हो जाए तो आठ दस लाख रुपए का बिल आ जाता है किसी भी सामान्य से हॉस्पिटल के अंदर। आदमी तो लुट जाता है, तनख्वाह है नहीं, तनख्वाह बढ़ नहीं रही है। दिल्ली में हमने सबका इलाज, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, दो करोड़ लोग दिल्ली में रहते हैं, सबका इलाज हमने सारा इलाज मुफ्त कर दिया। कितना भी खर्चा है, अगर आपको छोटा सा बुखार है, मोहल्ला क्लिनिक बना दिए गली गली के अंदर, आप मोहल्ला क्लिनिक में जाइए, डॉक्टर फ्री, टेस्ट फ्री, इलाज फ्री, और शानदार मोहल्ला क्लिनिक है। ऐसा मोहल्ला क्लिनिक को, मोहल्ला क्लिनिक तो एक तरह से सरकारी डिस्पेंसरी हुई, लेकिन ग्रेटर कैलाश जो दिल्ली की सबसे पॉश कॉलोनी है, वहाँ पे दो मोहल्ला क्लिनिक है। एक बार मैं सड़क से गुजर रहा था, सड़क से गुजरते हुए अगर मुख्यमंत्री कह के जाए ना कि आज मैं देखने आऊँगा तो सब कुछ ठीक हो जाता है, फिर उस विजिट का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं सड़क से गुजर रहा था, मैं गाड़ी रोकी, मैं एक मोहल्ला क्लिनिक में घुस गया। वहाँ पे इतने संभ्रांत और इतने अमीर घरों की महिलाएं उस मोहल्ला क्लिनिक में इलाज कराने आई हुई थी। मैंने उनसे पूछा, उन्होंने कहा जी डॉक्टर बड़ा अच्छा है और सारा इलाज मुफ्त होता है, सब कुछ, सारे टेस्ट मुफ्त होते हैं, सारी दवाइयाँ मुफ्त मिलती हैं, सारा इलाज मुफ्त होता है वहाँ से। और अगर आपको कोई बहुत बड़ी बीमारी हो जाए, भगवान ना करे, दस लाख, बीस लाख, तीस लाख का खर्च आए, वो भी सारा दिल्ली सरकार देती है, सारा इलाज मुफ्त। और सरकारी अस्पतालों को हमने प्राइवेट से भी ज़्यादा अच्छा कर दिया। तो मुझे लगता है कि ये सरकार की जिम्मेदारी है, इसको फ्री की रेवड़ी नहीं कहना चाहिए। शिक्षा और स्वास्थ्य, अच्छी शिक्षा, इंग्लैंड के अंदर सबका इलाज मुफ्त है, सबका इलाज मुफ्त है।
37 कंट्रीज हैं जहां पे शिक्षा हर बच्चे को मुफ्त शिक्षा मिलती है। अमेरिका में हर बच्चे के लिए मुफ्त शिक्षा का इंतजाम है, इंग्लैंड के अंदर है, जापान के अंदर है। वो लोग अमीर हैं इसलिए शिक्षा मुफ्त नहीं है, उन्होंने अपने बच्चों को शिक्षा देंगे तो अमीर बनेंगे। ऐसे ही ढेरों देश ऐसे हैं जो अपने सारे नागरिकों को फ्री स्वास्थ्य सेवाएं देते हैं। दिल्ली में दी, Gujarat के भी साढ़े छह करोड़ लोगों के लिए हम मुफ्त स्वास्थ्य सेवाओं का इंतजाम करेंगे। आपके लिए सरकारी अस्पताल, गांव-गांव के अंदर मोहल्ला क्लिनिक, शहर-शहर के अंदर, कॉलोनी कॉलोनी के अंदर मोहल्ला क्लिनिक बनाएंगे। आप कहेंगे पैसा कहाँ से आएगा? पैसे की कमी नहीं है। ये जो हवा बनाते हैं ना, हवा बनाते हैं, लो, लोन लेते हैं, घाटा हो गया, फलाना हो गया, ढिमका हो गया, पैसे नहीं है सरकार के, बहुत पैसे हैं। इनको अपने लिए हवाई जहाज खरीदना हो तो पैसे हैं, इनको अपने लिए बंगला बनाना हो तो पैसे हैं, गाड़ी बड़ी लेनी हो तो पैसे हैं, जनता कुछ भी मांग ले तो पैसे नहीं है। हैं जी, एमएलए खरीदने के लिए पैसे बहुत हैं, बिल्कुल सही कहा। अभी दिल्ली में इन्होंने हमारी सरकार गिराने की कोशिश की, हमारे नौ एमएलए, बारह एमएलए के पास संपर्क किया उन्होंने, हर एक को 20-20 करोड़ रुपए ऑफर किए। इनका टारगेट था 40 एमएलए का, हर एक को बोल रहे थे कि दो तीन और ले आओ, 40 एमएलए करने हैं। तो एक एक एमएलए को 20-20 करोड़ ऑफर कर रहे थे, 40 एमएलए का टारगेट था, तो 800 करोड़ का तो इंतजाम इन्होंने कर रखा था दिल्ली में। कहां से आया ये पैसा? किसका पैसा है ये? आप ही का तो पैसा है। तो जब आप कहते हो कि हमें सुविधाएं चाहिए तो कहते हैं पैसा नहीं है। हम एमएलए नहीं खरीदते, ये हमारे धंधा नहीं है, उनका ही धंधा है। तो हम आपके लिए बिजली फ्री कर देते हैं, शिक्षा फ्री कर देते हैं, हॉस्पिटल फ्री कर देते हैं, दवाइयां फ्री कर देते हैं। <laughs> तो भ्रष्टाचार खत्म करेंगे। भ्रष्टाचार खत्म करने से इतना पैसा बचेगा, इतना पैसा बचेगा। और भ्रष्टाचार आज एक ही पार्टी है पूरे देश के अंदर जो कट्टर ईमानदार पार्टी है। अभी आप लोगों ने सुना होगा पंजाब के अंदर हमारा अपना एक मिनिस्टर, उसकी रिकॉर्डिंग निकल के आई कि वो किसी से पैसे मांग रहा था। भगवंत मान ने आप देखा ना ताव, उसने उसको सीधे जेल भेज दिया, हमारे अपने मिनिस्टर को।
ये कभी अपने वालों पे कोई एक्शन नहीं लेते, दूसरे वालों पे सीबीआई ईडी कराते हैं। हमने पहले अपने वाले को भेजा कि हम हम भ्रष्टाचार बर्दाश्त नहीं करते, हमारा भी कोई भ्रष्टाचार करेगा तो उसको जेल भेजेंगे। आज दिल्ली के अंदर और पंजाब के अंदर किसी भी सरकारी दफ्तर के अंदर कोई भी काम बिना पैसे के होता है। आपको चाहे लाइसेंस बनवाना है, आपको चाहे राशन कार्ड बनवाना है, आपको बिजली का कनेक्शन लेना है, आपको पानी का कनेक्शन लेना है, आपको पेंशन लगवानी है, कोई भी काम कराना है, आपको कोई किसी को रिश्वत देने की जरूरत नहीं है, बिना पैसे के काम होता है। तो भ्रष्टाचार मुक्त शासन देंगे, बहुत पैसा बचेगा। अभी साढ़े तीन लाख करोड़ का कर्जा है गुजरात के अंदर, पाँच साल दे दो, इन पाँच साल में पहले दिल्ली पे भी बहुत कर्जा था। आज पिछले साल की सीएजी की रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट में लिखा है कि दिल्ली पे अब एक भी पैसे का कर्जा नहीं है और दिल्ली का बजट नफे में आ रहा है, पॉजिटिव बजट आ रहा है। ये फायदा है पढ़ा लिखा आईआईटी के इंजीनियर को सीएम बनाने का। समझ आती है मुझे, फाइनेंस भी समझ आती है, इंजीनियरिंग भी समझ आती है। तो भ्रष्टाचार <laughs> आ, आपका बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you so much, आपका आशीर्वाद रहे। सत्ताईस साल आपने इनको दिए, मैं इनकी बुराई नहीं करूंगा, लेकिन सत्ताईस साल बहुत होते हैं। इन्होंने जो अब करना था वो कर दिया, अब अगले पांच साल में तो वो वही वही रिपीट होगा जो ये कर रहे हैं, कोई कुछ नया नहीं करने वाले, कुछ नया नहीं करने वाले। एक मौका हमें भी दे दो, एक मौका दे के देख लो, बदलाव तो होना ही चाहिए ना, चेंज तो होना ही चाहिए। अगर पांच साल में जो जो बातें मैं कह रहा हूं वो मैं नहीं करूंगा, मुझे लात मार के भगा देना, गुजरात में घुसने मत देना अगली बार। एक मौका दे दो। पिछली बार दिल्ली के चुनाव में मैंने कहा था, 2020 में अभी जो चुनाव हुआ, मैंने दिल्ली की जनता को कहा था, मैंने कहा पांच साल में अगर मैंने काम ना किया हो आपके लिए, मुझे वोट मत देना। ये कहने के लिए जिगरा चाहिए। ये लोग क्या करते हैं, हर पांच साल बाद आते हैं, कहते हैं एक मौका और दो। इनके मौके पूरे ही नहीं होते, जिंदगी बीत जाती है, हर पांच साल के बाद आके कहते हैं एक और दे दो, बस एक और दे दो। हम कहते हैं पिछले पांच साल में अगर काम नहीं किया तो हमें, आज मैं आपके सामने बड़ा स्टेटमेंट देके जा रहा हूं। आपके दिल्ली में दोस्त होंगे, रिश्तेदार होंगे, चाहे किसी भी पार्टी के हों, मैं चैलेंज करता हूं, आप उसको फोन करके पूछ लेना क्या केजरीवाल अच्छा काम कर रहा है। अगर वो कहे नहीं कर रहा, मुझे वोट मत देना गुजरात में।
दिल्ली की जनता खुश है हमसे, दिल्ली की जनता प्यार करती है हमसे। एक टाइम ऐसा था जब वकील जो हैं दिल्ली के 70-80% वकील जो हैं वो भाजपा के लॉयल थे। आज दिल्ली के 70-80% वकील जो हैं वो केजरीवाल के साथ हैं। वो हमें प्यार करते हैं क्योंकि हम उनका ख्याल रखते हैं। हैं जी, हाँ, आप भी प्यार करते हैं हमसे। <laughs> थैंक यू सो मच। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। एक ही रिक्वेस्ट है, मीडिया बहुत कुछ दिखा नहीं पा रहा, उनकी मजबूरी है। उनको कहा गया है कि केजरीवाल का कुछ नहीं दिखाना, aam Aadmi party का कुछ नहीं दिखाना, राहुल गांधी आए तो दिखाना है। कुछ जुगलबंदी चल रही है दोनों में। मैं, मैं बोल के गया कि अगर हमारी सरकार बनी तो हम बिजली मुफ्त देंगे, हम ये करेंगे ये करेंगे। छठे पेज पे इतना सा छपा। उसके बाद राहुल गांधी जी आए और वो बोल के गए, फ्रंट पेज पे Gujarat के सारे अखबारों के अंदर छपा। जबकि आज की डेट में तीसरे नंबर पे कांग्रेस हो चुकी है, हम सेकंड पे तो आ चुके हैं। अभी आज की डेट में जो सर्वे आ रहे हैं, हम ऑलरेडी सेकंड पे आ चुके हैं। दो महीने हैं चुनाव के, फर्स्ट पे आएंगे और बम्पर आएंगे फर्स्ट के ऊपर। दिल्ली वालों ने पहले रिकॉर्ड बनाया था, 70 में से 67 सीट दी थी। फिर पंजाब ने रिकॉर्ड बनाया, 117 में से 92 सीट्स दी थी। अब गुजरात दोनों का रिकॉर्ड तोड़ने वाला है।